हाय फ्रेंड्स, मैंने मार्च अप्रैल में मार्च में शायद लास्ट खाद डाली थी, जो कि पूरा सूखा खाद था, सभी में डाली थी। उसके बाद बरसात आई और अब बरसात थोड़ा थोड़ा कमने लगा है। और देखिए मेरे प्लांट सब बिल्कुल ताज़े हैं और नए नए पत्ते भी आ रहे हैं। फिर भी मैंने सोचा कि इनको ज़रा अब तो सूखा खाद नहीं दिया जाएगा, सितंबर के बाद में ही दूँगी। तो अभी मैं ज़रा लिक्विड टॉनिक बनाई है इन लोग के लिए। तो फ्रेंड्स आप लोग भी बनाइए, ये पेड़ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो मैंने इसमें मिलाया पच्चीस परसेंट, पच्चीस मैंने टू फिफ्टी ग्राम्स सरसों के खली और फिफ्टी ग्राम्स तक प्याज के छिलके, फिफ्टी ग्राम्स केले के छिलके और हंड्रेड ग्राम्स नीम की खली। ये सब मैंने एक साथ भिगो के दस दिन तक रख दिया। अब उसको मैंने छान ली और एक लीटर में उसका जो गाढ़ा बना, जो खाद बनी, उसका एक लीटर में मैंने दस लीटर के करीब पानी मिलाया, दस से पंद्रह लीटर पानी मिलाया, क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा मुझे देना नहीं है, बारिश का मौसम है, ज़्यादा गाढ़ा देने से फिर फंगस होने के डर रहता है। हाँ, ज़रा से अब मैंने दो चम्मच फंगिसाइड्स भी इसमें मिलाया ताकि फंगस ना हो जाए। सरसों के खली में लिक्विड देने से फंगस का थोड़ा डर रहता है। तो मैंने बनाई ये खाद, देख लीजिए लिक्विड खाद है ये, बिल्कुल हल्का सा है। इसको गाढ़ा बिल्कुल मत करिए और धूप में ना डालें, शाम के बाद ही इसको डालें। एकदम पतला सा बनाइए <laughs> जैसा लीकर बनता है बिना दूध चीनी के, बस ऐसा ही एकदम हल्का सा बनाइए। और बस एक दस इंच का करीब करीब टब हो तो उसमें ऐसे मग में, एक लीटर का मग में आप डाल दीजिए। ये देखिए अब एक दो दिन में आपका सारे पत्ते हरे हो जाएंगे, फिर नई नई कलियां भी आने लगेगी और जो अगर कीड़े मकोड़े बरसात के दिन में तो होता रहता है, वो भी जाने लगेंगे। ठीक है, thank you, thank you for watching.